Welcome to Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे BSc maths पार्ट टू के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सॉल्यूशन जो कि पिछले पाँच सालों में पूछे गए हैं और हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछे जाए। कम से कम एक तो क्वेश्चन जरूर आएगा जो कि इस वीडियो से होगा। तो सबसे पहले हम लोग शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा तेज़ बोलता हूँ, तो हो सकता है आपको अगर तेज़ लगे तो आप लोग क्या कीजिएगा, वीडियो का स्पीड थोड़ा सा कम कर लीजिएगा। और जिन लोगों को सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ चाहिए होता है उनको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से मेरे वेबसाइट से जाके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं prove that inverse of an element in a group is unique. ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसी भी ग्रुप में जो एलिमेंट होता है उसका इन्वर्स हमेशा यूनिक होता है। यूनिक कहने का मतलब कि जैसे मान लीजिए ग्रुप जी है, उसमें एक एलिमेंट ए है, तो इसका इन्वर्स जो होगा ना वो ए ही, ए इन्वर्स ही होगा, मतलब एक ही एलिमेंट होगा। ऐसा नहीं कि एक हमारा एलिमेंट ए है तो इसका एक ए इन्वर्स नाम का इन्वर्स हो गया और फिर यहाँ पे एक बी इन्वर्स नाम का भी इन्वर्स हो गया, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो यही चीज़ हमें क्या करना है, यही चीज़ हमें प्रूफ करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले प्रूफ हम लोग कैसे करेंगे, तो मान लेंगे G is a group with respect to the binary operation O. मान लेंगे जी क्या है हमारा ग्रुप है किसी बाइनरी ऑपरेशन ओ के रिस्पेक्ट में। तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी एलिमेंट ले ले ए, तो for all A belong to G, हर एक ए जो जी नम, जी नाम के ग्रुप से बिलोंग करता है उसके लिए देयर एग्जिस्ट, इसको देयर एग्जिस्ट पढ़ा जाता है, आप लोग ध्यान रखिएगा, there exist two inverse element. मान ले रहे हैं कि एक हमारा जो हम ए मान के चले हैं एलिमेंट, उसके लिए दो इनवर्स हमारा एग्जिस्ट कर रहा है, एक बी और एक सी। नहीं करता है, हमें शो करना है, लेकिन हम मान के चलेंगे कि दो इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है। तो हम लोग जानते हैं डिफिनीशन से, इनवर्स का डिफिनीशन क्या होता है कि अगर दो एलिमेंट एक दूसरे का इनवर्स है, देखिए अगर ए का इनवर्स बी है, यहाँ पे बी क्या है हमारा, ए का इनवर्स है, इसका मतलब A into B equal to B into A, और उसका वैल्यू आइडेंटिटी के बराबर आना चाहिए, ये डिफिनीशन में कहा जाता है। तो यहाँ से हम लोग इसको बोलते रहे इक्वेशन नंबर वन। फिर उसके बाद हम लोग आगे चले तो हम लोग क्या मान के चले हैं, हम लोग मान के चले हैं कि ये जो एलिमेंट हमारा ए है इसका दो इनवर्स है, एक बी और एक सी। तो अगर हमारा बी इनवर्स था तो उसके लिए हमारा इक्वेशन नंबर वन बन गया। और अगर हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर सी हमारा इनवर्स होगा ए का, इसका मतलब क्या होगा कि ए इंटू सी बराबर सी इंटू ए बराबर ई, यानी कि आइडेंटिटी आना चाहिए, जिसको हम लोग इक्वेशन नंबर टू बोल रहे हैं। देखिए ये चीज़ डिफिनीशन में ही लिखा होता है कि अगर दो एलिमेंट एक दूसरे का इन्वर्स है तो पहला इंटू दूसरा एलिमेंट इक्वल टू दूसरा एलिमेंट इंटू पहला एलिमेंट, और दोनों का वैल्यू आइडेंटिटी के बराबर आना चाहिए, यानी कि ई के बराबर आना चाहिए। तो हम लोग यही मान के चले हैं। तो यहाँ पे दो इक्वेशन हम बना चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, एक चीज़ समझिएगा, दोनों हमारा ई यानी कि आइडेंटिटी के बराबर है।
इसका मतलब समझ रहे हैं आप, दोनों अगर बराबर है इसका मतलब क्या होगा कि ए बी हमारा ए सी के बराबर होगा। तो हम यहाँ पे from first and second, first और सेकंड इक्वेशन से लिख रहे हैं A B equal to A C, मतलब दोनों हमारा क्या है, एक दूसरे के बराबर है। अब देखिए हम लोग चाहें तो यहाँ पे लेफ्ट कंपोजिशन लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा लेफ्ट कंपोजिशन क्या होता है तो आप सीधा समझिए कि ए है ना, यहाँ पे ए इनवर्स, यहाँ पे हम ए इनवर्स इधर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो अगर इस साइड मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इस साइड भी हमको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करना होगा। अब देखिए A inverse into A, bracket को ओपन कर लेंगे तो ए इनवर्स इंटू ए हो जाएगा, इंटू बी हो जाएगा। वैसे ही यहाँ पे देखिए ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा ए इनवर्स इंटू ए और इंटू सी हो जाएगा। तो अगर हम लोग समझे तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी एलिमेंट में उसी के इनवर्स से जब गुना करते हैं ना तो वो आइडेंटिटी यानी कि ई के बराबर आता है। तो यहाँ पे A inverse into A E आ जाएगा, वैसे ही A inverse into A E आ जाएगा। और उसके बाद हम लोग एक और प्रॉपर्टी समझते हैं कि अगर कोई भी एलिमेंट है ए बी सी कुछ भी है, उसमें आइडेंटिटी यानी कि ई से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो वही एलिमेंट रह जाएगा। जैसे ई में बी से मल्टीप्लाई किए तो क्या हो जाएगा, हमारा बी ही रह जाएगा। वैसे ही आइडेंटिटी यानी कि ई का सी से मल्टीप्लीकेशन किए तो सी ही रह जाएगा। मतलब देखिए यहाँ पे हमें बी इक्वल टू सी आ गया। हम लोग क्या मान के चले थे कि ए नाम का कोई एलिमेंट है जिसका दो इनवर्स है, एक बी है और एक सी है, लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि बी और सी दोनों बराबर है, मतलब ए का कोई एक ही एलिमेंट है, कोई एक ही एलिमेंट है। तो यहाँ पे हम क्या चीज़ कह रहे हैं कि both in inverse elements are same. हम लोग देख रहे हैं कि जितना दोनों जो हम लोग इनवर्स एलिमेंट बी और सी मान के चले थे वो तो सेम है, अलग अलग थोड़ी है। हम तो मान के चले थे कि बी और सी अलग अलग है, लेकिन दोनों बराबर है, मतलब दोनों सेम है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, thus distinct inverse are not possible. इसलिए डिस्टिंक्ट इनवर्स मतलब अलग अलग जो इनवर्स है वो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसीलिए हेंस हम कह सकते हैं कि inverse element is not unique, sorry inverse element is unique. इसलिए हम कह सकते हैं कि किसी भी ग्रुप में जो इनवर्स एलिमेंट होता है यूनिक होता है, अकेला होता है, और एक एलिमेंट का दूसरा इनवर्स नहीं होता है, सिर्फ एक ही इनवर्स होता है। ये चीज़ हमने प्रूफ कर दिया। अगर आपके एग्जाम में ये सेम क्वेश्चन आ रहा है तो आप अगर सेम तरीका से बनाते हैं तो मैं गारंटी दे रहा हूँ कि आपको फुल में फुल नंबर मिलेंगे। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, हो सकता है इस पैटर्न पे आ जाए या फिर यही क्वेश्चन आने के बहुत कम चांस है, ठीक है। तो ये सेकंड क्वेश्चन है, प्रूफ करना है, prove that the set of all integers defined by A star B equal to A plus B plus one. हमें क्या करना है कि प्रूफ करना है कि ए स्टार बी नाम से अगर कोई ऑपरेशन डिफाइन करते हैं तो A plus B plus one अगर कुछ इस तरह से है तो ये हमारा एबेलियन ग्रुप है। ध्यान से समझिएगा, बहुत ही ईजी इसका प्रूफ है, सबसे ज़्यादा ईजी इसी का प्रूफ है। यहाँ पे हम लोग मान के चलेंगे मान के चलेंगे I equal to क्या है, सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स, मतलब इंटीजर्स का सेट है। और बाइनरी ऑपरेशन स्टार हमें दिया हुआ है कुछ इस तरह से कि ए स्टार बी अगर हम लगाते हैं तो उसका value A plus B plus one आता है। मतलब दो नंबर के बीच में अगर स्टार लिख देंगे ना तो उसका वैल्यू हो जाएगा पहला एलिमेंट प्लस दूसरा एलिमेंट और प्लस वन आ जाएगा। तो अब देखिए ग्रुप शो करने के लिए हमें पाँच कंडीशन शो करना होता है, सॉरी चार कंडीशन शो करना होता है। लेकिन हमें देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमें क्या करना है, इसको अबिलियन ग्रुप शो करना है। यहाँ पे हमें अबिलियन ग्रुप शो करना है, यानी कि हमें पाँच कंडीशन शो करना होगा। सबसे पहला closure law, associative law, existence of identity, existence of inverse और अबिलियन यानी कि कम्यूटेटिव लॉ। ये पाँचों हमें कंडीशन शो कर देंगे तो हमारा क्या प्रूफ हो जाएगा कि ये हमारा एक ग्रुप है, अबिलियन ग्रुप। तो यहाँ पे सबसे पहला हम लोग यहाँ पे क्लोजर लॉ को सेटिस्फाई करवाते हैं। देखिए क्लोजर लॉ क्या कहता है कि कोई भी दो एलिमेंट ए और बी अगर सेट ऑफ इंटीजर्स यानी कि आई से बिलोंग कर रहा है तो हम लोग जानते हैं ए स्टार बी का वैल्यू कितना है, A plus B plus one, यानी कि कोई इंटीजर ए है, कोई इंटीजर बी है और प्लस वन, दो इंटीजर है उसमें वन को ऐड करेंगे तो क्या होगा, इंटीजर ही आएगा। जैसे मान लीजिए टू इंटीजर होता है, थ्री इंटीजर होता है और वन इंटीजर होता है, तो अगर तीनों को ऐड कर लेंगे तो क्या आएगा हमारा टू थ्री फाइव और वन सिक्स आ जाएगा। तो सिक्स भी हमारा क्या होता है, एक इंटीजर होता है। तो इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, सम ऑफ इंटीजर क्या होता है, सम ऑफ इंटीजर भी हमारा एक इंटीजर होता है, मतलब सेट आई से बिलोंग करता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं क्लोजर लॉ क्या कर रहा है, होल्ड कर रहा है या फिर सेटिस्फाई कर रहा है। पहला कंडीशन हमने सेटिस्फाई करवा दिया। क्लोजर लॉ के बाद आता है एसोसिएटिव लॉ। ये चीज़ हमें देखना है कि एसोसिएटिव लॉ यहाँ पे सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो देखिए एसोसिएटिव लॉ क्या कहता है कि मान लीजिए तीन एलिमेंट है ए बी और सी, तो एसोसिएटिव लॉ कहता है कि पहले दोनों एलिमेंट में हम ऑपरेशन लगाएँ और उसके बाद तीसरे में लगाएँ, या फिर हम पहले में ऑपरेशन लगा के उसका दूसरे और तीसरे में एक साथ ऑपरेशन लगाएँ, दोनों सेम आना चाहिए। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, पहले दोनों ऑपरेशन यहाँ पे देखिए ए स्टार बी को हम एक एलिमेंट मान ले रहे हैं और स्टार सी, तो हम लोग क्या जानते हैं कि दो एलिमेंट में हम स्टार लगाते हैं यानी कि यहाँ पे ऑपरेशन लगाते हैं तो क्या होगा, पहला एलिमेंट यानी कि ए स्टार बी प्लस दूसरा एलिमेंट यानी कि सी और प्लस वन आ जाता है। ये चीज़ आपको क्लियर है। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे ए स्टार बी लगा हुआ है, मतलब दो एलिमेंट के बीच में स्टार लगा हुआ है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, पहला प्लस दूसरा और प्लस वन आ जाएगा। अच्छा एक चीज़ आप समझिएगा कि अगर यहाँ पे जैसे two plus three plus five लिखा हुआ है, इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते हैं two plus three plus five लिखा हुआ है तो हम इसको ब्रैकेट दोनों को हम हटा के ऐसे नहीं लिख सकते two plus three plus five यहाँ पे लिख सकते हैं। उसीलिए हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट को इधर उधर कर दिए यहाँ पे, क्योंकि सबको तो ऐड ही करना है। तो अब ब्रैकेट को इधर उधर कर दिए तो यहाँ पे देखिए B plus C plus one आ गया, तो पहला एलिमेंट प्लस दूसरा एलिमेंट प्लस वन, तो इसको हम कितना लिख सकते हैं, बी स्टार सी लिख सकते हैं।
और यहाँ पे उसके बाद आप देखिएगा पहला एलिमेंट ए प्लस दूसरा एलिमेंट बी स्टार सी और तीसरा एलिमेंट वन है, तो हम कितना लिख सकते हैं, A star B star C, ये चीज़ हम इसको लिख सकते हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि ये दोनों बराबर आ गया, मतलब हमारा क्या है, एसोसिएटिव लॉ होल्ड कर गया, एसोसिएटिव लॉ हमारा सेटिस्फाई कर गया। तीसरा जो हमारा है वो चीज़ हमें शो करना है एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। देखिए आइडेंटिटी क्या होता है ना, कुछ आ, कह सकते हैं वन के जैसा होता है, वन या फिर जीरो के जैसा होता है। जैसे टू में वन से मल्टीप्लाई किए तो क्या होता है, टू ही आ जाता है। जैसे फाइव में जीरो ऐड किए तो क्या आ जाता है, फाइव ही आ जाता है। तो ये जो हमारा वन होता है ना, ये मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है। ठीक वैसे ही जो हमारा जीरो होता है वो एडिटिव आइडेंटिटी होता है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से समझ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लेते हैं ए नाम का कोई एलिमेंट है जो कि सेट आई से बिलोंग कर रहा है, तो इसके लिए for all A belong to I set of integer there exist, उसके लिए एग्जिस्ट करेगा। मान ले रहे हैं कि जो इसका आइडेंटिटी एलिमेंट होगा ना ई होगा, ई होगा। तो जैसे मैंने आपको अभी बताया कि जैसे फाइव में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फाइव ही आएगा। मतलब आइडेंटिटी क्या होता है, कोई ऐसा एलिमेंट जिसमें उसी नंबर से ऑपरेशन लगाए तो हमारा सेम वही नंबर आ जाए। जैसे यहाँ पे ए में ए नाम का कोई एलिमेंट है तो उसमें स्टार ई लगा दे, ऑपरेशन ई लगा दे, तो ए ही आना चाहिए, यही ना होता है आइडेंटिटी। तो ई को हम लोग आइडेंटिटी बोलते हैं। तो मान ले रहे हैं कि ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो यहाँ से हम ई का वैल्यू निकाल लेंगे। अगर ई का वैल्यू इंटीजर आएगा तो कहेंगे कि हाँ आइडेंटिटी एग्जिस्ट कर रहा है, आइडेंटिटी है इस क्वेश्चन में। तो देखिए यहाँ पे हम लोग कैसे करेंगे, तो ए स्टार ई को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पहला एलिमेंट ए प्लस दूसरा element E plus one equal to A के बराबर। अब हम लोग इस सबको इधर भेजेंगे ना, तो देखिए ए तो हमारा सही है, हई जो है ना ए प्लस वन जो है इधर आके माइनस में आ जाएगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आया, ए प्लस वन माइनस में आ जाएगा। देखिए ए से ये घटा देंगे तो कट जाएगा और ये माइनस और प्लस तो माइनस हो जाएगा, तो ई का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन। और हम लोग जानते हैं माइनस वन क्या होता है, एक इंटीजर ही होता है। तो माइनस वन हमारा आई से बिलोंग कर रहा है, तो हम लोग क्या करें, आइडेंटिटी एलिमेंट ई का वैल्यू कितना है, माइनस वन है, और वो हमारा इंटीजर है, मतलब एग्जिस्ट कर रहा है। ये चीज़ आपको आशा है समझ में अच्छे से आ गया होगा। ध्यान रखिएगा इस टाइप का क्वेश्चन हर साल एक पूछा जाता है, हालांकि थोड़ा बहुत बाइनरी ऑपरेशन का अंतर हो जाता है, बाकी क्वेश्चन सेम आता है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। चौथा है, मत-, मतलब इसके बाद एक और प्रॉपर्टी हम लोग शो कर देंगे तो हमारा अबिलियन ग्रुप प्रूफ हो जाएगा। देखिए एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स क्या कहता है कि मान लीजिए कोई भी एलिमेंट हम ए लिए, मान लीजिए कोई भी एलिमेंट हम ए नाम का एलिमेंट ले लिए सेट ऑफ इंटीजर से, मान लीजिए हमने टू ले लिया, ठीक है, टू ले लिया, तो हम लोग जानते हैं टू क्या होता है, हमारा इंटीजर होता है। तो हम लोग क्या करें, टू में हम लोग क्या ऐड कर दें, टू में हम लोग क्या ऐड कर दें कि इसका वैल्यू आइडेंटिटी, यानी कि आइडेंटिटी क्या होता है, आइडेंटिटी आइडेंटिटी जीरो होता है, तो जीरो आ जाए। तो हम लोग यहाँ क्या कहेंगे, माइनस टू। तो माइनस टू को हम लोग क्या कहेंगे कि ये माइनस टू क्या है, इनवर्स है इसका।
देखिए यहाँ पे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। मान लेते हैं ए नाम का कोई एलिमेंट है, तो उसके लिए हम लोग मान ले रहे हैं कि उसका इन्वर्स जो होगा ए इन्वर्स उसको हम लोग बोल दे रहे हैं, बोल दे रहे हैं खुद से। तो हम लोग क्या करते हैं, कोई भी एलिमेंट में उसके इन्वर्स से जो ऑपरेशन लगाते हैं तो उसका वैल्यू कितना आना चाहिए, आइडेंटिटी के बराबर आना चाहिए। मतलब ए स्टार ए इन्वर्स का वैल्यू आइडेंटिटी यानी कि ई के बराबर आना चाहिए। हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि स्टार का वैल्यू क्या होता है, जो पहला एलिमेंट प्लस दूसरा एलिमेंट प्लस वन, इसका वैल्यू कितना आइडेंटिटी के बराबर। अब देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो आइडेंटिटी कितना है, देखिए ई का वैल्यू जो यहाँ पे था ये हमारा माइनस वन था। यहाँ पे आप लोग देखेंगे ई का वैल्यू माइनस वन आया था, तो ई का वैल्यू माइनस वन आया था, यानी कि इसका जो वैल्यू आएगा वो माइनस वन के बराबर आना चाहिए। हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि इस ए इनवर्स को, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा, हाँ यहाँ पे आप लोग समझिए कि हम लोग यहाँ पे ऐसे कह सकते हैं कि ए इनवर्स को हम लोग अगर चाहे तो इधर रख सकते हैं, बाकी ए प्लस वन को इधर माइनस करेंगे ना तो ये टू माइनस ए बन जाएगा। और हम लोग जानते हैं टू में से कोई भी एलिमेंट को घटाए तो वो हमारा एक इंटीजर ही आएगा। अगर क्योंकि हमारा ए क्या है, हमारा इंटीजर है, तो टू में से मान लीजिए टू में से हमने फाइव को घटा लिया तो थ्री आएगा माइनस में। मान लीजिए हमने टू में से वन को घटा लिया तो जीरो आएगा, सॉरी वन आएगा। मतलब ऐसे कोई भी एलिमेंट को अगर घटाते हैं तो हमारा एक हमारा इंटीजर आएगा। इसलिए हम क्या कर सकते हैं कि हमारा इन्वर्स एलिमेंट क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है। चलिए लास्ट प्रॉपर्टी हम लोग इसमें प्रूव करेंगे और ये क्वेश्चन बन जाएगा। क्वेश्चन बहुत इजी होता है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो हर कुछ इजी होता है, इसमें कुछ भी अलग नहीं होता है, लेकिन समझने का फेर है सिर्फ। देखिए कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है, कम्यूटेटिव लॉ कहता है कि अगर हम लोग, कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है कि जैसे टू है, टू में थ्री से मल्टीप्लाई करें या फिर थ्री में टू से मल्टीप्लाई करें, इसका वैल्यू तो सिक्स ही आना है। तो कम्यूटेटिव लॉ यही कहता है कि पहला में दूसरा ऑपरेशन लगाए चाहे दूसरा में पहला ऑपरेशन लगाए, दोनों का वैल्यू सेम आ रहा है तो कम्यूटेटिव लॉ सेटिस्फाई कर रहा है। मान लीजिए हम लोग ऑपरेशन लगाते हैं ए स्टार बी, तो ए स्टार बी जब ऑपरेशन लगाते हैं तो उसका मतलब होता है A plus B plus one. अच्छा देखिए टू प्लस थ्री और प्लस वन अगर लिखा हुआ है तो हम इसको ऐसा नहीं लिख सकते हैं three plus two plus one लिख सकते हैं। मतलब हम बेसिकली क्या किए, पहला एलिमेंट को दूसरा बना दिए, दूसरा एलिमेंट को पहला बना दिए, यहाँ पे वही ना काम किए। तो A plus B plus one को हम लोग B plus A plus one भी लिख सकते हैं। और देखिए B plus A plus one है, मतलब पहला एलिमेंट बी प्लस दूसरा एलिमेंट यहाँ पे, यहाँ पे आप देखेंगे दूसरा एलिमेंट ए है, तो हम लोग दोनों के बीच में क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग स्टार लगा सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि जो यहाँ पे हमारा वैल्यू आया है वो वैल्यू किसका आया है, तो ए स्टार बी का जो वैल्यू आया है यहाँ पे बी स्टार ए के बराबर आ गया है। ए स्टार बी का वैल्यू बी स्टार ए के बराबर आ गया है, मतलब A operation B, B operation A के बराबर आ गया है। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि कम्यूटेटिव लॉ हमारा होल्ड कर रहा है, और कम्यूटेटिव लॉ अगर होल्ड कर रहा है तो इसका मतलब क्या होगा कि देखिए हम लोग पांचों जो कंडीशन होता है एबिलियन ग्रुप का वो हम लोग सेटिस्फाई करवा चुके हैं। तो हम लोग क्या कहेंगे कि since all the conditions are satisfied, हर एक कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, thus it forms an abelian group. इसीलिए ये क्या कर रहा है, अबिलियन ग्रुप फॉर्म कर रहा है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का प्रूफ हो गया।
तो ये कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं वैसे, मतलब इस टाइप का अगर बहुत आप क्वेश्चन करेंगे तो हो सकता है ये क्वेश्चन आप बना पाएँ, और दो तीन अगर क्वेश्चन करेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। इसका मैंने कुछ एग्जाम्पल करवा रखा है, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये बना लीजिएगा, क्योंकि हर साल इसमें से एक क्वेश्चन आता है, सेम टू सेम नहीं, लेकिन फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है मैंने इन्वर्स वाला करवाया है वह उसका सेम टू सेम वैसे ही क्वेश्चन आता है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं, ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, शायद हो सकता है इस बार पूछा जाए। तो ये क्वेश्चन आपको अगर आएगा तो आपको सेम टू सेम जैसे मैं आपको बता रहा हूँ सेम वैसे ही लिखना है। हमें क्या करना है, prove that union of two sub group is also a sub group if one is contained in other. देखिए I double F मतलब if and only if होता है। तो यहाँ पे हमें प्रूव करना है कि एक सब ग्रुप जो होगा ना, दो सब ग्रुप तीन सब ग्रुप सबको अगर यूनियन लेंगे तो वो भी हमारा एक सब ग्रुप आएगा। कब? जब हमारा एक दूसरे में कंटेंट हो। कहने का मतलब मान लीजिए एच वन और एच टू दो सब ग्रुप है, तो हमें क्या प्रूफ करना है कि अगर वो दोनों सब ग्रुप है तो इसका मतलब क्या होगा, उसका यूनियन भी सब ग्रुप होगा। मतलब H one, H one union H two जो आएगा ना वो भी सब ग्रुप होगा, लेकिन कंडीशन क्या है कि एक दूसरे में कंटेंट होना चाहिए। कंटेंट कहने का मतलब एक दूसरे का सबसेट होना चाहिए, मतलब या तो हमारा एच वन एच टू का सबसेट होना चाहिए या फिर हमारा जो होना चाहिए वो एच टू हमारा सबसेट होना चाहिए एच वन का। यही चीज़ हमें प्रूव करना है कि अगर ये सब, ये हमारा सब ग्रुप है, इसका मतलब क्या हुआ है, ये हमारा इसमें से कोई एक कंडीशन सेटिस्फाई करना चाहिए। ये चीज़ हमें प्रूव करना है। ध्यान से देखिएगा, हर कुछ आपको समझ में आएगा, धीरे धीरे समझिएगा। एक बार में अगर नहीं समझ में आए तो वीडियो को आप थोड़ा सा पीछे करके देख लीजिएगा, आपको हर कुछ समझ में आएगा अगर आप समझना चाहें तो। देखिए यहाँ पे मान ले रहे हैं एच वन और एच टू, यहाँ पे क्या है, दो सब ग्रुप है, एच वन और एच टू सब ग्रुप है, और हमें क्या दिया हुआ है, if one is content in other. मान ले रहे हैं अगर एक दूसरे में कंटेंट होगा, कंटेंट कहने का मतलब क्या है, एक दूसरे का सबसेट है, तो इसका मतलब होगा कि एक दूसरे में कंटेंट है, मतलब या तो हमारा एच वन एच टू का सबसेट होगा या फिर हमारा एच टू एच वन का सबसेट होगा। तो हमें शो क्या करना है, हमें यहाँ पे शो करना है कि H one union H two is also a sub group. हम लोगों को यहाँ पे शो करना है कि H one union H two क्या है, हमारा सब ग्रुप है। देखिए इसको हम लोग दो तरीका से बनाएंगे, ठीक है। If and only if दिया हुआ है, अगर सिर्फ इफ दिया रहता ना तो कोई दिक्कत नहीं था। If and only if दिया हुआ है मतलब हम क्या करेंगे, मान लेंगे कि सबसे पहले ये दोनों एक दूसरे में कंटेंट है, मतलब एच वन एच टू का सबसेट है या फिर एच टू एच वन का सबसेट है, और फिर हम प्रूव करेंगे कि H one union H two क्या है, हमारा सब ग्रुप है। और दूसरी तरफ से हम क्या करेंगे, इसका उल्टा प्रूव करेंगे। कहने का मतलब हम लोग लेके चलेंगे कि H one union H two क्या है, सब ग्रुप है। इसका मतलब क्या होगा कि या तो हमारा एच वन एच टू का सबसेट होगा या फिर एच टू एच वन का। कैसे प्रूव करेंगे आपको धीरे धीरे सब कुछ समझ में आएगा। आप कॉपी लेके बस नोट करते हुए चलिएगा, समझते चलिएगा।
देखिए हम लोग को यहाँ पे अभी क्या शो करना है कि अगर ये एक दूसरे का सबसेट है तो मतलब ये क्या होगा, हमारा H one union H two भी हमारा एक सब ग्रुप होगा। देखिए यहाँ पे मान के ऑब्वियसली हम लोग देख रहे हैं कि H one union H two बराबर कितना होता है, या तो हमारा एच वन या फिर एच टू होता है। और हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं, हमें क्वेश्चन में ही दिया हुआ है क्या कि एच वन और एच टू दोनों क्या है, सब ग्रुप है जी में। तो देखिए H one union H two मतलब या तो एच वन हमारा एच वन अगर सब ग्रुप होगा तो भी हमारा सब ग्रुप हो जाएगा, और एच टू अगर सब ग्रुप होगा तो भी हमारा H one union H two क्या हो जाएगा, ये सब ग्रुप हो जाएगा। यही ना होता है कि अगर कोई भी एलिमेंट है जो किसी एक से भी बिलोंग करेगा तो भी हमारा क्या हो जाएगा, इस दोनों इसके यूनियन से बिलोंग कर जाएगा। वही सेम चीज़ हम यहाँ पे देख रहे हैं, अगर हमारा एच वन और एच टू दोनों सब ग्रुप है तो इसका मतलब इसका यूनियन भी हमारा क्या हो जाएगा, सब ग्रुप हो जाएगा। पहला चीज़ हमने प्रूफ कर दिया। अब हमें क्या प्रूफ करना है, अब हमें प्रूफ करना है कि H one union H two क्या है, हमारा सब ग्रुप है। तो हमें प्रूफ करना होगा कि या तो हमारा एच वन एच टू का सबसेट होगा या फिर एच टू एच वन का सबसेट होगा। चलिए इसको प्रूफ करते हैं। थोड़ा सा आपको कह सकते हैं मॉडरेट लेवल का है, कुछ ज़्यादा भी नहीं है। देखिए यहाँ पे हम लोग प्रूफ क्या करेंगे कि if H one union H two is a sub group of G, तो हमें शो करना है कि या तो एच वन एच टू का सबसेट होगा या फिर एच टू एच वन का सबसेट होगा। याद रखिएगा मैं आपको जितना ईजी लैंग्वेज में समझा रहा हूँ शायद आपको कोई भी नहीं समझाएगा इतने ईजी लैंग्वेज में। हमें प्रूफ करना है कि H one union H two क्या है, एक हमारा सब ग्रुप है, तो या तो हमारा H, H one H two में सबसेट होगा या फिर एच टू एच वन का सबसेट होगा। मान ले रहे हैं, चलिए मान ले रहे हैं थोड़ा देर के लिए कि एच वन हमारा एच टू का सबसेट नहीं है, और अगर एच वन एच टू का सबसेट नहीं है मतलब कोई भी एलिमेंट जो ए होगा जो एच वन से बिलोंग करेगा वो एच टू से नहीं करना चाहिए। अगर मान लीजिए एच वन एच टू का सबसेट है और ए नाम का कोई एलिमेंट है जो H one union H two से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है कि ये हमारा एच वन से बिलोंग करेगा। ये अगर आपको नहीं समझ में आया तो इसको भी छोड़ दीजिए, इसको भी छोड़ दीजिए। आप इतना समझिए कि अगर हमारा एच वन एच टू का सबसेट है और एच हमारा एच वन से बिलोंग कर रहा है ए, तो कोई ज़रूरी नहीं कि हमारा ए हमारा एच टू से भी बिलोंग कर ही जाए। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, इक्वेशन नंबर वन। इसको हम लोग बोल रहे हैं इक्वेशन नंबर वन। ठीक वैसे ही अगर हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, सॉरी यहाँ पे आप लोग क्या कीजिएगा, थोड़ा सा आप लोग मॉडिफाई कर लीजिएगा कि H two, H two H one का सबसेट है। यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा, एच टू अगर एच वन का सबसेट है, ठीक वैसे ही अगर यहाँ पे एच वन एच टू का सबसेट है, इसका मतलब क्या होगा कि हमारा अगर बी होगा जो एच टू से बिलोंग करेगा, बी हमारा एच टू से बिलोंग करेगा, इसका कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे हमारा क्या हो जाए, बी एच वन से भी बिलोंग कर जाए। इसको हम लोग बोल रहे हैं इक्वेशन नंबर टू। तो अब हम लोग क्या देख रहे हैं, from first and second equation, first और सेकेंड इक्वेशन से क्या देख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने उस समय नहीं बताया था कि मान लीजिए ये हमारा H one union H two से बिलोंग कर रहा है, मतलब ये हमारा या तो एच वन में होगा या फिर एच टू में होगा।
तो फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन से हम लोग यहाँ पे क्या मान के चले थे, देखिए सबसे पहले हम लोग मान के चले थे एच ए हमारा H one union H two में बिलोंग कर रहा है और बी हमारा क्या है, H one union H two में बिलोंग कर रहा है। अब देखिए ए भी हमारा H one union H two में बिलोंग कर रहा है, बी भी हमारा H one union H two में बिलोंग कर रहा है और हमें क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि H one union H two क्या है, सब ग्रुप है। तो इसका मतलब ए ए बिलोंग कर रहा है, बी बिलोंग कर रहा है, मतलब ए बी भी हमारा H one union H two में बिलोंग करेगा, क्योंकि एच वन और एच टू दो सब ग्रुप है। सब ग्रुप मतलब ग्रुप है अपने आप में, और ग्रुप है कहने का मतलब कि वो हमारा क्या करेगा, क्लोजर लॉ को सेटिस्फाई करेगा। तो दो एलिमेंट ए और बी है जो कि इस वाले ग्रुप से बिलोंग कर रहा है, मतलब उसका जो मल्टीप्लिकेशन आएगा या फिर ए बी, उसमें ऑपरेशन ए बी जो आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, वो भी हमारा उस ग्रुप से बिलोंग करेगा H one union H two. मान ले रहे हैं ए बी बराबर सी है, कोई भी खुद ये चीज़ आपको थोड़ा देर के बाद समझ में आएगा क्यों हम लोग क्यों मान रहे हैं इसको। तो अब देखिए हम लोगों को क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में कि हमारा ए बी क्या है, H one union H two से बिलोंग कर रहा है, ए बी बराबर सी हमारा H one union H two से बिलोंग कर रहा है। H one union H two मतलब या तो हमारा एच वन से बिलोंग कर रहा है या फिर एच टू से बिलोंग कर रहा है। तो देखिए अगर हमारा ए बी बराबर सी जो है एच वन से बिलोंग कर रहा है, इधर हम लोग मान के चले हैं और इधर हम लोग देखेंगे कि अगर ए बी बराबर सी एच टू से बिलोंग करेगा। ये मैंने सामने सामने इसलिए लिखा है, आपको कोई ज़रूरी नहीं आप सामने लिखे, मैंने इसलिए लिखा ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। देखिए अगर हमारा क्या है, ए बी हमारा एच वन से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब अगर हम लोग इसका इन्वर्स इधर ले लें तो A inverse into A B बराबर क्या हो जाएगा, इधर भी हमारा इन्वर्स लग जाएगा ए इन्वर्स इंटू सी जो कि हमारा एच वन से बिलोंग कर रहा है। हम ए इन्वर्स इंटू ए यहाँ पे लिख लेंगे, इसको ब्रैकेट को ओपन कर देंगे, यहाँ पे A inverse into C H one से बिलोंग कर रहा है। देखिए ए इन्वर्स इंटू ए का वैल्यू ई होता है, आइडेंटिटी, और किसी भी हम लोग कोई भी एलिमेंट में आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करते तो वही एलिमेंट आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे क्या है, बी हमारा एच वन से बिलोंग कर रहा है। वैसे ही हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं, ए बी था तो बी में हम लोग क्या किए, इधर बी इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दिए तो बी इंटू बी इनवर्स मतलब उसका आइडेंटिटी होता है और आइडेंटिटी में ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो आइडेंटिटी ही आ जाएगा। यानी कि हमारा क्या है, ए हमारा एच टू से बिलोंग कर रहा है, मतलब बी एच वन से बिलोंग कर रहा है और ए हमारा एच टू से बिलोंग कर रहा है। लेकिन यहाँ पे आप लोग देखेंगे, देखिए बी एच वन से बिलोंग कर रहा है ना यहाँ पे और ए एच टू से, लेकिन यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो हमारा क्या आया था, आया था कि हमारा बी हमारा क्या है, एच वन से बिलोंग नहीं कर रहा है और ए एच टू से बिलोंग नहीं कर रहा है, हम लोगों को यहाँ पे ऊपर आया था तो ये हमारा आया था। तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये हमारा तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, मतलब हम लोग जो मान के चले थे उसका सिर्फ उल्टा हो गया। और ये हमारा उल्टा क्यों हुआ है, क्योंकि हम लोग ऊपर मान के चले थे कि हमारा एच वन एच टू का सबसेट नहीं है और ना ही एच टू एच वन का सबसेट है, यानी कि इसका प्रूफ हो गया कि ये दोनों सबसेट है, नहीं रहेगा तो फिर हमारा आंसर ही गलत आ जा रहा है। देखिए तो ये चीज़ हमारा प्रूफ हो चुका है।
चलिए ये स, शायद हो सकता है थोड़ा सा हार्ड रहा होगा, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने सब सिर्फ उसी को लाया है, क्योंकि आप लोग जानते हैं modern algebra से पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है modern algebra. चलिए अगला हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन बहुत ईजी है, ध्यान से देखेंगे आपको समझ में आएगा। ये क्वेश्चन ज़्यादा टाइम नहीं पूछा जाता है, फिर भी बार बार पूछा जा पूछा गया है और हो सकता है आपके टाइम में भी पूछा जाए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि पूछा जाएगा ही। हमें क्या प्रूफ करना है कि ए बी का जो इन्वर्स होगा वो हमारा ए बी का inverse B inverse into A inverse होगा for all A belong to G. Question आपको ऐसे दे सकता है या फिर क्वेश्चन में लिखा हो सकता है prove that the inverse of product of two elements of a group is same as the product of the inverse taken in reverse order. ये आप लोग को अगर नहीं समझ में आया तो छोड़ दीजिए, बस आप क्वेश्चन समझ लीजिए कि ये चीज़ आपको प्रूफ करना है और इसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो प्रूफ इसका कैसे करेंगे हम लोग, मान लेंगे जी क्या है हमारा एक ग्रुप है, जी हमारा एक ग्रुप है, तो कोई भी दो element for all A belong A B belong to G, मान ले रहे हैं ए और बी नाम का कोई दो एलिमेंट है, अगर जी ग्रुप से बिलोंग कर रहा है तो एक चीज़ आप लोग जानते होंगे कि कोई भी ग्रुप जी होता है तो जो जो एलिमेंट होता है उसका इन्वर्स भी होता है उसी ग्रुप में, यानी कि अगर ए और बी हमारा है तो जी नाम के ग्रुप से इन्वर्स बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब ए का इन्वर्स भी उसी ग्रुप से बिलोंग कर रहा होगा और बी का इन्वर्स भी उस ग्रुप में हर हाल में होगा, नहीं तो ग्रुप ही नहीं सेटिस्फाई होगा। तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं, अब हम लोग एक चीज़ और जानते हैं कि ग्रुप क्या होता है। ग्रुप हमारा क्लोजर लॉ को सेटिस्फाई करता है। कहने का मतलब अगर ए और बी नाम का कोई दो एलिमेंट हमारा ग्रुप जी से यहाँ पे बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि ए बी भी हमारा ग्रुप जी से बिलोंग करेगा। ठीक वैसे ही अगर ए बी बिलोंग कर रहा है मतलब ए इनवर्स और बी इनवर्स भी बिलोंग कर रहा है, और अगर ए इनवर्स और बी इनवर्स बिलोंग कर रहा है उस ग्रुप जी से, इसका मतलब क्या होगा कि दोनों में ऑपरेशन लगाएंगे, यानी कि B inverse into A inverse भी क्या होगा हमारा बिलोंग करेगा ग्रुप जी से। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, मतलब ए बी हमारा ग्रुप जी का मेंबर होगा और B inverse into A inverse क्या होगा हमारा ग्रुप जी का मेंबर होगा। अब देखिए हमें क्या प्रूव करना था, हमें प्रूव करना था कि दोनों एक दूसरे का इन्वर्स है। तो इन्वर्स कैसे होता है कि हम लोग दो एलिमेंट को लेते हैं, दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं और दोनों का अगर हमारा मल्टीप्लिकेशन क्या होता है आइडेंटिटी के बराबर आ जाता है, तो हम लोग क्या कहते हैं कि दोनों को एक दूसरे उल्टा उल्टा मल्टीप्लाई करते हैं और फिर हम लोग बोलते हैं कि वो एक दूसरे का इन्वर्स है। कैसे, आपको अभी समझ में आएगा। देखिए जैसे पहला एलिमेंट हम लोग ए बी ले लिए, दूसरा element B inverse into A inverse ले लिए। देखिए अगर हम लोग मल्टीप्लाई इस दोनों को करें तो हम लोग क्या देखेंगे, यहाँ पे बी इंटू बी इनवर्स, हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट को ओपन कर दिए तो बी इंटू बी इनवर्स, तो बी इंटू बी इनवर्स मतलब कोई एलिमेंट है उसमें उसी का इनवर्स से मल्टीप्लाई करें तो आइडेंटिटी आएगा, और अगर ए में आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए ही आ जाएगा, और ए इंटू ए इनवर्स का वैल्यू क्या होगा, ई होगा। शायद मैंने जल्दी बता दिया, आप लोग फिर से देखिए एक बार कि यहाँ पे बी इंटू बी इनवर्स कोई भी एलिमेंट में उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आइडेंटिटी यानी कि ई के बराबर आएगा, आइडेंटिटी यानी कि यहाँ पे ई के बराबर आएगा। और अगर हम लोग कोई भी एलिमेंट ए में आइडेंटिटी यानी कि ई से मल्टीप्लाई करें तो ए आ जाएगा, वही एलिमेंट आ जाएगा।
मतलब ए इंटू ए इनवर्स बचा। तो अगर कोई भी एलिमेंट है ए और उसमें ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करें तो ई यानी कि आइडेंटिटी के बराबर आ जाएगा। मतलब बेसिकली हमें आ क्या गया यहाँ पे कि पहला एलिमेंट ए बी इंटू दूसरा element B inverse A inverse multiply किए तो ई यानी कि आइडेंटिटी आ गया। इसको हम लोग बोलेंगे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अब इसको उल्टा लेके चलेंगे। उल्टा कैसे लेके चलेंगे, देखिए यहाँ पे हमने A B into B inverse A inverse multiply किया था, अब हम लोग बी इनवर्स ए इनवर्स में ए बी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हम देखें A inverse into A multiply करेंगे तो इसका वैल्यू तो आइडेंटिटी आ जाएगा, और हम लोग आइडेंटिटी में बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी ही आ जाएगा, बी ही आ जाएगा। और उसके बाद हम लोग देखिए बी इंटू बी इनवर्स, कोई भी एलिमेंट में उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, ई, यानी कि आइडेंटिटी के बराबर। इसको हम लोग बोल रहे हैं इक्वेशन नंबर टू। यानी कि इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड से यहाँ पे आप थोड़ा सा समझने का कोशिश करें तो आप लोग समझेंगे कि इक्वेशन फर्स्ट, यहाँ पे इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर वन, दोनों से हम लोग क्या देख रहे हैं, पहला एलिमेंट में दूसरा एलिमेंट से मल्टीप्लाई किए या फिर दूसरा में पहला से मल्टीप्लाई किए, दोनों का मतलब क्या आ गया, ई, यानी कि आइडेंटिटी। तो हम लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, यही चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, पहला एलिमेंट दूसरा एलिमेंट दोनों को मल्टीप्लाई किए तो आइडेंटिटी, यानी कि क्या होगा, पहला एलिमेंट जो ए बी होगा वो B inverse A element A inverse का इनवर्स होगा, और वैसे ही बी इनवर्स ए इनवर्स क्या होगा, ए बी का इनवर्स होगा। तो इसी को मैंने यहाँ पे लिख दिया ऐसे। और उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि ए बी का जो इनवर्स होगा बी इनवर्स ए इनवर्स होगा, और A B inverse A inverse का जो इनवर्स हो जाएगा वो हमारा ए बी हो जाएगा।